नमस्कार दोस्तों, मैं महिमा आज फिर से हाजिर हूँ, मालती जोशी द्वारा लिखी हुई कहानी लेकर, जिसका शीर सक है, कट घरे में रिष्टे, तो आए कहानी शुरू करते हैं। पंडितों का दल अपनी दान दक्षिना समेट कर विदा हो गया था। जो सबके आराम में खलल डाल रही थी, पर उसे जहलना मजबूरी थी, इतने सारे लोगों का खाना था, बटन तो निकलने ही थे, इस पर भी चाचा और बुवा दस बार सुना चुके थे। तेरे वी की इतनी छोटी पंगत पहली बार देख रहे हैं। मानुप पंगत के आकार से ही माने वाले की महनता आखी जाती है। सब लोग अभी अलसाई से उंग रहे थे कि एक कार टेक्सी दरवाजे पर आकर रुकी। हम सब उठ बैठे। तेरे वी के बाद अभी एक कौन मेमान आये हैं। तबी चाचा जी के मोहित ने बताया कि टेक्सी भहिया के लिए आ रही है। अंकित के लिए? अंकित कहा जा रहा है? उत्तर में अंकित ही सामने आ खड़ा हुआ। दोती कुर्ता उतार कर उसने पैन शर्ट पहन लिया था। उसके कंदे पर एक बैग और दूसरे में ट्रॉली बैग था। तुम कहां चल दिये भाई? मामा ने पूछा। मेरी मुंबई से आरली मॉर्निंग फ्लाइट है। उसके लिए यहां से छे बजे बाली फ्लाइट पकरनी जरूरी है। इतनी जल्दी? मैं कहते कहते रुख गई। पता नहीं यह सब कहने का मुझे अधिकार है भी या नहीं। अंकित ने मेरा बुदबुदाना सुन लिया था। जल्दी कहां दीदी? पूरे तेरे दिन तो रह लिया। सारे काम हो गए। अब बच्चा कुछा चाचा जी देख लेंगे। उसने बैग नीचे रखकर सब के पैर छू लिये। मुझे हलके से गले लगा कर टेक केर कहा। मोहित रोहित के कंदे को थप थपा का सीधे गाड़ी में जा बैठा। हम खिड़की से उसका हाथ हिलाना देखते रहे। और गाड़ी आँखों से उजल हो गई। कुछ दिर सन्नाटा सा चाया रहा। फिर चाचा जी बोले बच्चों को पर्देश में भेजने का हस्र देख लिया। बाप को मरे अभी पंद्रे दिन भी नहीं हुए हैं और हजरत ओड लिये। दिस इस अब इंसल्ट यार। फूपा जी बोले महमान अभी बिदा हुए नहीं है और घर का खास आदमी ही रवाना हो गया। आप चिंता क्यूं करते हैं मैं हूँ ना अभी। चाचा जी ने उन्हें दिलासा दी। हाँ बचा कुचा समेटनी के लिए तुमी से तो कहा गया है। मौसी ने तब बड़े ही कातर स्वर में पूछा अनू तुम तो अभी कुछ दिन रहोगी ना। हाँ मौसी इसलिए तो देर से आई हूँ ताकि सब लोगों के जानी के बाद मम्मी के पास कुछ दिन रह सकूँ। अब उन लोगों को मैं कैसे बताती कि मेरा तो आने का कोई इरादा ही नहीं था। मुझे तो सास ने और उनके बेटे ने ठेल कर भेजा है। मा जी का कहना था कि आखिर को वो तुमारे पिता थे। ऐसे समय में मान अपमान सब भूल जाना चाहिए। सुबोध ने कहा जब अंकित ने स्वेम फोन करके सूचना दी है तो इसका मतलब है बे लोग तुम्हें एक्सपेक्ट कर रहे हैं। बड़ी मुश्किल से मैं आने के लिए राजी हुई थी पर सुबोध को साथ चलने के लिए साफ मना कर दिया। कहा कि वो लोग मेरे हैं अपमान करेंगे तो सहलूंगी पर यदि तुम्हारा अपमान हुआ तो मेरे लिए मरन प्राय होगा। फिर मैं अकेली ही आई थी यहां सब को बहाना बना दिया। सासुमा बहुत बूरी हैं और बच्चों के स्कूल चल रहे हैं इसलिए दौनों एक साथ घर नहीं चोड़ सकते। रात को सोने के तयारी कर रही थी कि बुवा मेरे पास आवे थी। अनू एक बात कहनी थी हम लोग कल सुबर निकल रहे हैं हम लोग तो खेर हाथ हिलाते ही जा रहे हैं पर तुम खाली हाथ मत जाना अपने पैसों से ही सही अपने लिए एक साड़ी और जमाई बाबू के लिए एक शर्ट खरीद लेना क्या। बहन बेटी ऐसे मौकों पर खाली हाथ बिदा नहीं होती। कुछ ले जाओंगी तो उन्हें आश्यर ही होगा। उन लोगों के जाने के बाद मैंने मम्मी से अकेले में पूछा क्या हमारे यां ऐसे मौकों पर भी कुछ लेन देन होता है। बुगा कुछ उम्मीद लगाएं थी। मम्मी एकदम तो नग गई। उस चोड़ैल को तो मैं कानी कौड़ी न दूँ। जिंदिगी भर लगाई बुजाई करती रही है। मा बेटी दौनों कान भेने में उस्ताद रही हैं। हम दौनों में लड़ाई करवाकर मजे लेती रही हैं दौनों। उनसे कहो जो कुछ लेना हो अम्मा के पास अपने भहिया के पास उपर जाकर ले लेना। बड़ी मुश्किल से मैंने मम्मी को शांत किया और विशे वदल दिया। मुझे मालूम था सब ये विदवा का करोण चोला वो बहुत दिन तक ओड़ नहीं पाएंगी। शीगरी अपने फॉर्म में लोटेंगी। पर कम से कम जब तक घर में महमान हैं तब तक तो शांत बनी रहें। वैसे मम्मी का तुनकना गलत नहीं था। पापा कभी भी अच्छे पिता ये अच्छे पती नहीं बन सके। पर वे बेटे बड़े फर्मा वरदार थे। एकदम सरवन कुमार। मा की एक बात खाली नहीं जाने देते थे। दादी को हमेशा ये मलाल रहा कि उनके सुदरशन बेटे को अनरूप पतनी नहीं मिली। यह बात न वे भूलती थे न बेटे को भूलने देती थे। यहीं एक मुद्दा था जिसे वे हत्यार की तरह इस्तेमाल करती थे। इस बात पर मम्मी को कभी भी अपमानित किया जा सकता था। पापा भी कम नहीं थे। अपनी M.A.P. पतनी को जब तक मानसिक रूप से और कभी कभी शारीरिक रूप से भी प्रतारित करने में भी अपनी पौरुश की सार्थकता समझते थे। मम्मी का अजहाई गुस्सा तब बच्चों पर उतरता था। दादी इस मौके को भी भुना लेती थी। बच्चों को जट से अपन तो कलैपूर बातावरन के कारण मैं अपने इसनेह का आलमवन बाहर ही कुछती रही। इसकूल में मेरी धेर सारी सहीलियां थी। पर उन्हें घर लाने का साहस मैं कभी नहीं कर पाई। मैं खुद ही घर से भागी भागी फिरती और सब की डांट खाती थी। कॉलेज पहुचने तक मेरी वृत्ती में थोड़ा ठहराव आ गया था। थोड़ी बहुत अकली भी आ गई थी। दादी की कार गुजारियों का रहसी भी समझ में आने लगा था। पर तब तक बहुत देर हो चुकी थी। दादी संसार से जा चुकी थी। और जितना नुक कॉच पाई। पर उसे भी घर लाने की मम्मी पापा से मिलमानी की मेरी हिम्मत नहीं पड़ी। अपने दूरदानत पिता की संभावित प्रतिक्रिया से में डरी डरी सी रहती। मेरे लाग कोशिशों के बावजूत यह बात दबी ढकी नहीं रह सके। घर वालों को भनक समझ गई कि इस शादी के लिए घर से स्विक्रिती मिलना लगबग असंबब है। घर से भाग कर शादी करनी के सिवाए कोई चारा नहीं था। पापा बहुत तिल में लाए। उन्होंने बहुत हाथ पेर पटके पर में बालिक थी। बे कुछ भी नहीं कर सके। तब की माने अपना ममता भरा हाथ मेरे सिर पर रखा और वा आश्वस्ती दी जिसकी अपेक्षा बच्चे अपनी मां से करते हैं। सब लोगों के चले जाने के बाद घर में मम्मी की साथ अकेले रहना बड़ा असहज लगा। हम लोगों के बीच कभी कोई आत्मियता नहीं रही। संबाद नहीं रहा। बच्पन में दादी ने हम लोगों को अपने में शामिल कर लिया था। अब दादी नहीं थी पर मम्मी से वा अव्यक्त दूरी वैसी ही बनी हुई थी। मैं दिन भर बिखरे घर को समेटने में लगी रहती। हुआ काम जरूरी भी था और उसे समय भी था था। थार्टीन डेज इस टू मच यार। क्या इस कारिकरम का कोई शॉटकर्ट नहीं हो सकता। मैंने कहा बेटा मेरे समय जब आओगे तब चार दिन में ही सब निप्टा कर लोट जाना। किसी को बुलानी की भी जरूरत नहीं है। मुझे इतनी कोफ्त हुई अभी ए तो मैं लेने वह फिर से आएगा या टिकेट भीजेगा। मेरे जाने के संबंद में तो कोई बात नहीं हुई है। हाँ घर के लिए जरूर कह रहा था कि अब इतने बड़े घर का क्या करोगी इसे बेच के छोटा सा फ्लैट ले लो और पैसा फिक्स कर दो। यह सब बाद म अपने ही काम आएगा। मम्मी साथ ले जाने से तो रही। फिर क्या मैंने साफ कह दिया कि अगर मेरे खून पसीने और आंसों की कमाई है। मेरे जीते जी इसे कोई हाथ नहीं लगाएगा। बाद मैं जो चाहो करना। मैंने कहा एकाद किराएदार रख लो साथ रहेगा। किराएदार के लिए अलग से पैसेच कहा है। सब यहीं से ओकर निकलेंगे फिर पानी की किलत, बिजली के बिल पर किच-किच, बच्चों की चिल लपूँ। अब यह सा मुझसे नहीं जहला जाएगा। तो पेंग गैस ट्रक लो। आजकल कितनी लड़किया शेहर में नौ सेटल हो जाओ। मैं बिल्कुल सेटल हूँ, मेरी चिंता मत करो। पहली बार इस घर में खुलकर सांस लेकर जी सकूंगी। बैसे तुम कब जा रही हो। मैंने तारीख बता दी। मोहन ने कहा था कि अन्नू चली जाए तो मुझे खवर कर देना, आकर ले जाओंगा। चली जाओंगी और दो-चार दिन उसके पास रह लूँगी। दो-चार दिन क्यों पूरा एक महीना रहकर आना, यहां घर में कौन तुमारी प्रतिक्षा में बैठा है। मेरी नौकरी तो है ना, अभी चुट्टी बढ़ा लूँ, चुट्टी तो मिल जाएगी पर मन नहीं होत संकोच होता है कि इन छोटे भाई बैनों को कभी चार दिन के लिए भी अपने पास नहीं बुलाया, कभी कोई चीज उठा कर नहीं दी, लगता था मा बेटे कहीं उनका अपमान न कर दे, उनका न सही मेरा तो कर ही सकते थे, करते ही थे, छोटे भाई बैनों के सामने रहा होगा, फिर ये लोग क्या तुम्हें बिना दे के ही व्याल आये थे, बिना दे के क्यों पूरा कुनवा आया था देखने, पूरे दो दिनों तक खातिरदारी का लुथ उठाया था, फिर तुमारे रंग रूप को लेकर इतनी कड़वाहट क्यों थी, लगता था जैसे किसी ने इने ठग लिया हो, ये लोग रीजे थे मेरी नौकरी पर, मेरी डिगरी पर, शायद सास के मन में ये डर भी रहा होगा कि बहु सुन्दर हुई, तो लड़का हाथ से निकल जाएगा, भूका होकर रह जाएगा, इसलिए उन्होंने इस रिस्ते पर तुरंत मोहर मैं उस तरह के सीरियल नहीं देखती, पर मैंने उन्हें जिया है, तीस बतीस साल, और तुम्हें क्या लगता है, अगर मैं सुन्दर होती, तो मेरा प्रारब्द कुछ और होता, मतलग, मतलग तब भी ये व्यक्ति हीन बोद से ग्रस्त रहता, मेरे चरित्र के प्रति सशंकि रहता, आने जाने वालों को संदे की द्रिष्टी से देखता, और हर जगर मेरी जासूसी करता, और माता स्री भी मेरे खिलाफ सबूत जुटाने में कोई कसर नहीं छोड़ती, कुल मिला कर इतिहा से ही होता, सुनकर सुन्द हो गई थी मैं, जानी का दिन जैसे जैसे पास आ नहीं अपनी संपूर सज्जा के साथ उपस्थित था, बच्चों का मुह नहीं होता तो मैं और एक आद महीना यहां रहकर जाती, बैसे भी मैंने मन ही मन तैय कर लिया था, किसी छुट्टी में बच्चों को लेकर यहां आऊंगी, उन्हें अपना घर दिखाऊंगी, उनकी निमंतरन की प्रतिक्षा नहीं करूंगी, दूसरे दिन सुबह निकलना था, इसलिए मैं रात में अपनी सूट केस जमा रही थी, उसी समय ममी ने मुझे अपने कमरे से आवाज दी, जाकर देखा पलंक पसाड़ियों का धेल लेकर बैठी थी वे, बोली, इन मैंसे जो तु कभी हाथ नहीं लगानी दिया, उन पर कुंडली मार कर बैठी रही, कॉलेज के फंक्शन्स पर, फेयर वेल पार्टियों में, सहिली की शादियों में, मुझे अरोस पडोस की चाचियों के भावियों के ऐसाम लेने पड़ते थे, अब मैं इन साड़ियों का क्या करूंगी, अब तो मेरे पास अपना खुबसूरत कलेक्शन है, सोची रही थी कि किन शब्दों में मना करूं कि उन्हें बुरा भी न लगे, उसी समय मम्मी ने एक बात कह दी कि मैं भीतर तक काट हो आई, बोली, तुम्हारे पापा ने मुझे और तो कोई सुक दिया ही नहीं, एक पह हमेशा प्रिजेंट टेवल रहना चाहिए, इसके बाद मैंने उनके उत्तर की प्रतिक्षा नहीं की, साणियां उठा का फिर से अलमारी में जमाना शुरू कर दिया, जीवन में पहली बार शायद मैं उनकी अलमारी छू रही थी, उसके भीतर का संसार मेरे लिए अंजाना था, और मैं बाद सुलब जिग्यासा से उसे देख रही थी, पलंग पर जब दो तीन साडियां ही रह गई, तो मम्मी ने कहा, क्या तुम एक भी नहीं रखोगी, मुझे लगा उनका स्वर कातर हो आया है, या हो सकता है मेरा ब्रहम हो, पर उसके बाद मैंने साडियों को वह मेरे पास चल कर रहो न, अच्छा लगेगा, तुम्हारे पास, वहां तुम्हारी सास भी होंगी न, वे क्या सुचेंगी, कुछ नहीं सुचेंगी बलकि उन्हें अच्छा लगेगा, वे पारम पर एक सासों की तरह नहीं हैं, एकदम अलग हैं, तब तो उनसे जरूर मिलना चाहूंगी पर उससे पहले थोड़ा मन बनाना होगा हिम्मत जुटानी होगी और मेरे अकेलेपन की चिंता मत करो मैं तो सदा से अकेली हूँ भरे पूरे परिवार के बीच भी अकेली थी ना पती अपने थे ना बच्चे सास ननत का तो खैस सवाल ही नहीं उठता शुरू श ममी ने हम सबको मुझे अंकित और पापा को कट घरे में खड़ा कर दिया और हमारे पास बचाप की कोई दलील नहीं थी दोस्तों अभी आज सुन रहे थे मालती जोशी द्वारा लिखी हुई कहानी कट घरे में रिष्टे कहानी सुनने के लिए धन्यवाल